हम इसक्त मौझूद हैं का शीय विश्मनाथ और ग्यानवाफी परिसर में और नमाज का इस वक्त समय हो चुका है और आप तस्वीरे देखिए सर आप लोगों क्या हदायत दिया गई आजके लिए भैया आप लोगों क्या हदायत दी गई आजके लिए तो भी देखिए फिलाल लोग बोलने से बच रहे हैं पीछे की तरफ आप देखिए यह वो परिसर है ग्यान रापी का जहां से एंट्री है और एंट्री गेट है गेट नमबर चार फिलाल हिलायत यह दी गई थी क्योंकि वजू स्थाल अलुडी सील्ड है तो आज लोग ना आप देख रहे हैं ग्यान रापी मस्जिद है और यहां पर भाई साब कई सारे हैं भाई साब इनसे जरा बात भी करने के लिए कोशिश करूँगा और नमाज के बाद यह बात्चित करने के लिए बता रहे हैं पर धीड आप देखिए यहां कितनी एकदम से बढ़ गई है फिलाल अपडेट इसमें ये है कि बोला आज गया था कि लगभग जो है 20 के ओपर लोग यहां पर अलाओ किये जाएंगे पर आज संख्या ज्यादर देखने को मिल रही और असे इसलिए कहा गया था क्योंकि सुप्रीम कोट के आउडर के बाद जो है कही न कहीं लोकल कोट करने के लिए तो अभी फिलाल लोग बात नहीं करना चाहा रहे हैं पर बड़ी संख्या में देख पा रहा हूं वो ग्यानवापी मस्जिद में नमाज ददा करने के लिए नहीं मुझ भी बोल में से फिलाल बचने तस्वीर आप आज तक पर लगातार देख रहे हैं कि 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 यहां पर आपको तस्वीर में दिखा रहा हूं पीछे की गली है जहां से आ रहे हैं आएम वहां आपको लेकर चलते हैं कि जहां से लोग निकल कर आ रहे हैं और क्योंकि वजू स्थल जो है उसको सील किया गया है तो हाथ पैर जो धोनी की प्रक्रिया होती है वो उस तरह से नहीं हो सकती है उसके चलते अब यहां अंदर किस तरह से management होगा किस तरह से यह लोग वजू का काम करेंगे यह देखने वाला है फिलाज जो वो गली है जहां पर last time दंगे वाले हाथ हुए थे वहां पर बैरिकेट्स लगे हुए हैं वहां पर police की force तैनात हुई है और हम आप पीछे का बैरिकेड है पीछे के जो बैरिकेट्स है और यह वो गली है जहां से देखिए छोटे छोटे बच्चे हैं यूथ है बुजूर्ग है वो सभी नमाज अदा करने यानवापी मस्जिद के ओर बढ़ रहे हैं